ओहे रब्भा आखिर वो दिन आ ही गया नहीं मुझे डीडील जैया अमरेश्पुरी की याद नहीं आ गई भाई बिग बॉस 17 सीजन के अंदर में पहला वो दिन आया है जिसको देखनी बाद मन किया कि हायर यह कोई टॉपिक है जिसमें मैं वीडियो बना सकता हूँ देखो यार मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि exactly कल के दिन में क्या हुआ है मेरा जो exactly मन था ना वो दूसरे साइड में था मतलब जो option A है उस पे था option B पे नहीं कहना यह था कि देखो मुनवर फारुकी और उसकी टीम थी मतलब टीम A जो थी मुनवर फारुकी अभिशेग मनारा और अरुन यह चारो जो इन चारो ने मिलकर के जिस तरह से जहला था और जिस तरह से सामना किया था आदे घंटे से उपर की बात थी और उन लोगोंने इतना तो अकल होना चाहिए ना कि फिनाले वीक में जाने के बाद तुम अगर इस तरह सा भी पहुंच गये पर लोग तो वोट करते रहेंगों और वोट के आदार पे तुम एक एक करके गिरते रहोगे तुम पे एक ही रहने वाला है वो बात अलग है कि एंड में जो है बिग अपने अंदर की सारी चीज़े निकाल के रखना चाहता हूं या लोग समझ नहीं पाते उस चीज़ को इसके इलावा ईशा इशा मालविया तो अच्छी खासी फेमस है ना उस तक को भाई इतनी क्या पड़ी वी थी और आईशा खान जहां तक की बात है आईशा खान को दे है बिग बॉस ने बोला है तो उसके बास से जो ऑप्शन दिया गया कि आपके सामने में दो आप्शन है पहला कि वो सारी चीज़े मैं फिर से रिफील कर दूं सारे राशन और आपके सामने जो है गेम दुबारा से आन करूं जिसमें उन लोग ने कुछ 39 मिनिट 51 सेकेंड क कर गई तो सीधा सीधा फिनाले वीक में जाएंगे उसके ऐसे ऑप्शन टू रखा गया कि आपको जो है डिस्कॉलिफाई करने का मौका दिया जा रहा है और यह चारो के चारो नॉमिनेट हो जाएंगे और आप चारो सीधे के सीधे चले जाएंगे फिनाले वीक में इस पदला तो बनता था वाई ऐसे ही खेलना था क्यूंकि दूसरे दिन आने से पहले इन लोगों ने जो जो हरकते की कहते ना कि फट के दर्वाजा हो जाना वो हो चुका था इन चारो का तीन लड़कियां थी लोग हार जाते थे नहीं जेल पाते थे आईशा खान के अगर बा कुछ बनता है आप सब कुछ अपना दम खाम लगा देना चाहते हो और मसाले गाइब कर दो बाल्टी गाइब कर दो सब गाइब कर दो I was so happy जिस तरह से कहा था कि भीक मंगाऊंगा पानी के लिए देख लेना पानी के लिए भीक नहीं मांगा तो देखना भाई वो मुझे क अने वाले को बोलते है साले को मार और मार यह वाला सीन होता था तो मेरे हिसाब सो जो option 2 चुना गया वो बकवास था नहीं होना चाहिए था यार लोग देखो अभी उनके सामने में नो क्या ड्रामा हो गया है उनको पते है आप तो कुछ हो नहीं सकता तो अंकीता तुम लोग ने अपनी असलियत देखा दी तुम लोग तो बहुत अच्छे थे ना तुम्हारा चेहरा देखो यह उतर गया यह उतर गया यह ड्रामा को इनको जो है नंगा करना जुरूरी था लेकिन नहीं हो पाया यह तो मेरे हिसाब से जहां तक मुझे लगता है कि यह च मतलब दरिंदगी and there's a big thing जो मैंने देखा उस एपिसोड के अंदर में वो यह था कि आंकिता लोखंडे वो सारी चीज़ नहीं देख पारी थी वो खुद देख करके जो है ना शर्मिंदगी महसूस कर रही थी और उसको समझ में आ रहा था कि उनलोगों ने किस हद तक इनन दबल कपड़ा पहन करके and big boss बहुत कमीना इंसान है मतलब खेल गया वन दबलता है बहुत अच्छा सब तो सही है लेकिन आज नहीं होने वाला है कल के दिन होगा सब फिनाले वीक में चारो तो पहुँच गये हैं लेकिन अभी और नंगापन शुरू हो रहा है जिसमें जो है अंकीता लोकंडे यह कह रही है कि देखते देखते तुम लोग ना क्या चीज हो हम लोग देखते तुम लोग ना साले ऐसे ही हो तुम बहुत मीच हो इधर किसी बिग बॉस सीजन में ऐसा फील नहीं हुआ जैसे कि इस टास्क के बाद में हुआ और टिस दा रीजन कि इस वालतू से सीजन के अंदर में मुझे एक वीडियो बनाने का धंग का मौका मिला है जो कि मैं दिल से बिना स्क्रिप्ट के बिना किसी चीज के एक्दम डिरेक सेक्षिन दे जरूर लिखना यहां तक मिले देखने के लिए तही दिल से दनिवाद